Good morning students, how are you? I hope आप स्वस्थ होंगे। बेटा, हमारा जो चैप्टर चल रहा था फ्रांसीसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति के ऊपर आज हम टेक्स्ट बुक के क्वेश्चनों के ऊपर चर्चा करेंगे। इससे पहले हमने नेपोलियन के उदय के बारे में और नेपोलियन की उपलब्धियों के बारे में चर्चा की थी। तो आज सभी जो है अभ्यास के प्रश्नों के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। चलो चर्चा करते हैं। फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों के कारण हुई बेटा? फ्रांस में जो क्रांति हुई बेटा, इसमें हमने जैसे आपको बताया, जब भी कोई क्रांति होती है वो किसके कारण होती है बेटा? शोषण के कारण। यदि शोषण की हम बात करें तो देखने को मिलता है सामाजिक असमानता। आप कहोगे सामाजिक असमानता किस आधार पर बेटा? जैसे मध्यकालीन समाज में तीन जो एस्टेट थे, प्रथम पादरी, द्वितीय कुलीन और तृतीय किसान। तो इनमें काफ़ी क्या देखने को मिलता था बेटा? असमानता देखने को मिलते थे। प्रथम दो एस्टेट को जो है जन्म से संबंधित विशेष अधिकार प्राप्त थे, जबकि तृतीय जो एस्टेट था उसमें भारी शोषण किया जाता था। तो इसी शोषण की वजह से मध्यकालीन मध्य वर्ग का उदय हुआ अठारहवीं शताब्दी के दौरान। और मध्य वर्ग में कौन आते हैं? शिक्षक, प्रयाणविद लोग, वकील, व्यापारी, जिन्होंने तीसरे एस्टेट के लोग जो कर देते थे उनके प्रति आवाज़ उठानी शुरू की। और जबकि हम देखते हैं कि जो कुलीन और पादरी वर्ग है उनको जो है कर भरने की छूट थी। तो यहाँ पर क्या देखने को मिली? असमानता। मतलब किसान तो कर भरता था, जबकि कुलीन और पादरी है वो कर मुक्त थे, मतलब उनको कर भरने की छूट थी। तो ये असमानता जो कि फ्रांसीसी क्रांति का एक महत्वपूर्ण कारण बना। नेक्स्ट लेते हैं दूसरा पॉइंट, जीविका संकट। तो जीविका संकट के ऊपर हमने जैसे बताया था बेटा पिछली वीडियो में कि जीविका संकट क्या है बेटा, जो आवश्यकता की जो चीज़ें हैं उनकी जो है मूल्य में वृद्धि कर देना। और हम देखते हैं फ्रांस में जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही थी। फॉर एग्जाम्पल 1715 में फ्रांस की जनसंख्या 2.3 करोड़ थी, वहीं जो है फ्रांसीसी क्रांति के दौरान सत्रह सौ नवासी में यह बढ़कर कितनी हो गई, 2.8 करोड़ हो गई। इसके कारण क्या हुआ, अनाज के उत्पादन की तुलना उसकी मांग काफ़ी तेज़ी से बढ़ गई। अधिकांश लोगों को मुख्य जो है पावरोटी की जो है कीमत में तेज़ी से वृद्धि हुई और मगर मजदूरी की महंगाई की दर नहीं बढ़ाई गई। इससे रोजी रोटी क्या संकट उत्पन्न हो गया। ये भी जो है फ्रांसीसी क्रांति का दूसरा कारण बना। नेक्स्ट, आर्थिक समस्या। यदि हम आर्थिक समस्या के ऊपर बात करें तो बेटा फ्रांस के वित्तीय जो संसाधन थे वो नष्ट हो चुके थे। अपने नियमित जो खर्चों जैसे कि सेना रखरखाव, राजदरबार, सरकारी कार्यालयों, विश्वविद्यालयों को चलाने के लिए फ्रांसीसी सरकार करों में वृद्धि के लिए बाध्य हो गई थी। मतलब राजकोष इतना खाली हो गया था तो उन उस राजकोष को भरने के लिए क्या करना पड़ा, उन्हें जो है कर निश्चित किए और फ्रांसीसी जो है जनता के पास से अधिक कर वसूलने शुरू कर दिया, जिससे जनता भड़क उठी। तो इकोनॉमिक समस्या भी एक प्रकार से फ्रांसीसी क्रांति का कारण बनती है, क्योंकि फ्रांस की जो अर्थव्यवस्था है वो चरमरा गई थी। इस स्थिति को सुलझाने के लिए लोगों पर भारी कर लगा दिए गए थे, जिससे लोग भड़क उठे और उन्होंने क्रांति शुरू की। तो ये भी एक कारण माना जाता है। नेक्स्ट, मजबूत मध्यम वर्ग। अठारहवीं शताब्दी में मध्यम वर्ग शिक्षित और धनी हो चुका था। उनका ये मानना था कि समाज के किसी खास तबके को जन्म के आधार पर विशेष अधिकार नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि हमने आपको बताया बेटा कि पादरी और कुलीन को जन्म से संबंधित विशेष अधिकार दिए जाते थे। दार्शनिकों ने स्वतंत्रता समान नियम, समान अवसरों के विचार को आगे लाया और दार्शनिकों ने इन विचारों की चर्चा काफ़ी हाउसों व सैलान हुई पुस्तकों और अखबारों के माध्यम से इनका व्यापक रूप से प्रचार प्रसार किया। तो मध्य वर्ग के उदय ने भी काफ़ी जो है फ्रांसीसी क्रांति में सक्रिय भूमिका निभाई। मध्य वर्ग के उदय के कारण भी फ्रांसीसी क्रांति की ज्वाला भड़की, क्योंकि लोगों को प्रेरित किया दार्शनिक लोगों ने उनके अधिकारों के प्रति, स्वतंत्रता के प्रति, समानता के प्रति काफ़ी जो है लोगों को जो है प्रेरित किया। इससे जो है फ्रांसीसी क्रांति की ज्वाला भड़की। नेक्स्ट अगला जो फ्रांसीसी क्रांति की जो है कारण क्या है? तात्कालीन कारण। फ्रांसीसी सम्राट लुई ने 5 मई सत्रह सौ नवासी को नए करों के प्रस्ताव की अनुमति दे, दे दी। अनुमोदन के लिए एक यहाँ तक कि बैठक भी बुलाई। तीसरे स्टेट के प्रतिनिधि प्रस्ताव के विरोध में थे, लेकिन प्रत्येक स्टेट को एक वोट होने के कारण उनकी अपील को ठुकरा दिए गए, जिसे तीसरे स्टेट के प्रतिनिधि सभा से बाहर चले गए। कहने का तात्पर्य ये हुआ बेटा कि भी फ्रांसीसी जो सम्राट लुई ने जो है करों में वृद्धि करने का एक प्रस्ताव पारित किया, अनुमोदन किया। एस्टेट जनरल की जो है बैठकें बुलाई गई, जिसमें तीसरे एस्टेट ने उसका विरोध किया। क्यों किया? क्योंकि बेटा हम देखते हैं प्रस्ताव के लिए प्रत्येक स्टेट को एक वोट होने के कारण उनकी अपील को ठुकरा दिया गया, तीसरे स्टेट की बात को ठुकरा दिया गया और तीसरे स्टेट के प्रतिनिधि सभा को छोड़कर बाहर चली गई और मतलब तीसरे मध्य वर्ग या तीसरे स्टेट के लोग मतलब उसके विरुद्ध हो गए और उन्होंने इस प्रकार से क्रांति की शुरुआत की। तो ये सभी क्या थे बेटा? फ्रांसीसी क्रांति के कारणों के ऊपर हमने बात की, वे कौन कौन सी परिस्थिति थी जिसके कारण जो फ्रांसीसी क्रांति हुई। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन आता है, फ्रांसीसी समाज के किन जो तबकों को क्रांति का फायदा मिला और कौन कौन से समूह सत्ता छोड़ने के लिए मजबूर हो गए? क्रांति के नतीजों से समाज के किन समूह को निराशा हुई? तो स्वाभाविक है बेटा, हमने अभी जैसे जिक्र किया कि फ्रांसीसी समाज में किन तबकों की क्रांति को फायदा मिला, तीसरे स्टेट के अमीर तबके को, तीसरे स्टेट के अमीर तबकों को जो है फ्रांसीसी क्रांति का फायदा मिला। कुलीन और पादरी समूह को सत्ता छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। समाज के गरीब समूह और महिलाओं को निराशा हुई। तो इसमें दो तीन बातें पूछी गई है बेटा। पहले तो ये पूछी फ्रांस समाज के किन लोगों को जो फायदा मिला, मतलब तीसरे स्टेट के अमीर तबके को फ्रांस क्रांति का फायदा मिला। कौन से समूह सत्ता छोड़ने के लिए मजबूर हुए? कुलीन और पादरी वर्ग जो जन्म से संबंधित विशेष अधिकार रखते थे उनको सत्ता छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। क्रांति के नतीजों से समाज के किन समूह को निराशा हुई? गरीब व महिलाओं वर्गों को बड़ी निराशा हुई। ठीक है बेटा, नेक्स्ट अगला आता है 19वीं और 20वीं सदी की दुनिया के लिए फ्रांसीसी क्रांति कौन सी विरासत छोड़ गई? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा। मतलब फ्रांसीसी क्रांति ने लोगों के कौन से विचार उत्पन्न किए? फ्रांसीसी लोगों, फ्रांसीसी क्रांति से लोगों को क्या ज्ञान अर्जित हुआ, क्या प्रेरणा दी, इन बातों के ऊपर हम बात करेंगे। देखो बेटा, फ्रांसीसी क्रांति ने लोगों के अंदर स्वतंत्रता, जनवादी अधिकार के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थी और लोगों में स्वतंत्रता और जनवादी अधिकार उत्पन्न हुए बेटा। ये विचार 19वीं सदी में फ्रांस से निकलकर बाकी अन्य यूरोपीय देशों में भी फैल गए। इन्हीं के कारण सामंती व्यवस्था का पतन हुआ बेटा। औपनिवेशिक समाजों ने संप्रभु राष्ट्र राज्य की स्थापना के अनेक जो हैं अपने आंदोलन में दासता से मुक्त के विचार को नई परिभाषा दी। टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन राय क्रांतिकारी फ्रांस में उपजे विचारों से प्रेरणा लेने वाले जो यहाँ पर एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं। तो 19वीं और 20वीं सदी में फ्रांसीसी क्रांति से क्या विरासत छोड़ गई? मतलब लोगों में स्वतंत्रता, जनवादी अधिकार विचार उत्पन्न होने लगी। मतलब हम देखते हैं यूरोप में, पूरे यूरोप में इस प्रकार की विचारधारा फैल गई। औपनिवेशिक समाजों ने संप्रभु राष्ट्र राज्य की स्थापना के अपने आंदोलन आरंभ किए। दासता से मुक्ति के विचार भी नई विचार भी उत्पन्न होने लगे और टीपू सुल्तान या राजा राम मोहन राय जैसे क्रांतिकारी लोगों के विचार से प्रेरणा होकर लोग राष्ट्र के प्रति या अलग राष्ट्र राज्य निर्माण के प्रति प्रेरित हुए। ठीक है बेटा, तो ये सभी जय फ्रांस क्रांति से ही हमें शिक्षा मिलती है, ये भावना उत्पन्न होती है।
नेक्स्ट आता है, उन जनवादी अधिकारों की सूची बनाइए जो हम, हमें मिले हैं और जिनका फ्रांसीसी क्रांति में वर्णन किया गया है। मतलब हमने वे अधिकारों का जिक्र करना है जि जो अधिकार हमें फ्रांसीसी क्रांति के बाद होने के बाद मिले हैं। तो बेटा फ्रांसीसी क्रांति में इन अधिकारों का जिक्र भी मिला है, जैसे समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, अभिव्यक्ति मतलब विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार और न्याय के अधिकार। ये अधिकार जो फ्रांसीसी क्रांति के दौरान हमें प्राप्त हुए हैं। क्या आप इस तर्क से सहमत हैं कि सार्वभौमिक अधिकारों के संदेश में नाना अंतर्विरोधी थे, काफ़ी अंतर थे, ये देखने को मिलता है बेटा। हाँ बेटा, सार्वभौमिक अधिकारों के संदेश में नाना अंतर्विरोधी थे, जैसे पुरुष और नागरिक अधिकार घोषणा पत्र के कई आदर्श अस्पष्ट अर्थों से भरे पड़े थे, जैसे समाज के लिए किसी भी हानिकारक कृत्य पर पाबंदी लगाने का अधिकार कानून के पास है। में किसी व्यक्ति के खिलाफ आपराधिक आरोप के बारे में कुछ नहीं कहा गया। घोषणा पत्र के अनुसार कानूनी सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति है। सभी नागरिक को व्यक्तिगत रूप से या अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से इसके निर्माण में भाग लेने का अधिकार है। कानून के नज़र में सभी नागरिक समान हैं। लेकिन फ्रांस के संवैधानिक राजतंत्र बनने के बाद महिलाओं, पुरुष जो पर्याप्त कर देने के असमर्थ थे, जिनकी उम्र 25 वर्ष से छोटी थी, जैसे करीब 30 लाख व्यक्तियों से वोट देने का अधिकार छीन लिया गया। तो ये बातें क्या एक प्रकार से विरोध की भावना उत्पन्न करती हैं। मतलब जिनकी उम्र 25 वर्ष से छोटी थी, जैसे करीब 30 लाख व्यक्तियों से वोट देने का अधिकार छीन लिया गया, अतः इन सार्वभौमिक अधिकारों से गरीबों को दबा दिया गया और संविधान केवल अमीरों के लिए उपलब्ध रह गया। मतलब केवल यहाँ पर हम देखते हैं संविधान में जो नियम बनाए गए, जो कानून बनाए गए, वो केवल उच्च वर्ग के लिए ही बनाए गए, जबकि निम्न तबके के लिए नहीं। तो वो एक प्रकार से विरोधी भावना उत्पन्न करते हैं। संविधान केवल अमीरों के लिए उपलब्ध रह गया, महिलाओं को इनसे कुछ हासिल नहीं हुआ। तो इस प्रकार की भावनाएँ जो है विरोध उत्पन्न करती हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है बेटा, नेपोलियन के उदय को कैसे समझा जा सकता है बेटा? तो बेटा नेपोलियन का उदय किसके कारण से हुआ बेटा? सत्रह सौ बानवे में फ्रांस के जो गणतंत्र बनाने के बाद वहाँ तात्कालीन शासक किसका बेटा? रोबस्पियर ने नियंत्रण तथा दंड की सख्त नीति अपनाई हुई थी। लोग उससे परेशान थे। वह खुद ही एक अनियंत्रित शासक बन चुका था। परिणाम स्वरूप अगले कुछ सालों तक आतंक का राज स्थापित हुआ, जिससे लोगों को जो पावरोटी के लिए तरसना पड़ा। उनकी जो पावरोटी की कीमत बढ़ा दी गई। रोबस्पियर के शासन को खत्म होने के बाद सारी शक्ति एक व्यक्ति के हाथ में जाने से बचाने के लिए पाँच सदस्यों की क्या बनाई गई बेटा? डायरेक्टरी बनाई गई, परिषद बनाई गई। और उन डायरेक्टरी में जो है आप देखने को मिलता है आपसी झगड़ा अक्सर देखने को मिला। विधान परिषदों से होता था और तब परिषद उन्हें बर्खास्त करने की चेष्टा करती थी। डायरेक्टरी की जो राजनीतिक अस्थिरता ने क्या देखने को मिला बेटा? नेपोलियन के लिए रास्ता साफ कर दिया। ठीक है बेटा, तो इस वजह से नेपोलियन का उदय हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस के नेपोलियन बोनापार्ट की उपलब्धियों का वर्णन करें, जो कि हमने पिछली वीडियो में आपको इस क्वेश्चन के ऊपर बताया था। या इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है, फ्रांस के आधुनिकीकरण के लिए नेपोलियन द्वारा लागू किन्हीं तीन कारकों की चर्चा करें। तो देखो बेटा, इसको एक बार फिर जान लें। इसमें फ्रांस में नेपोलियन बोनापार्ट की उपलब्धि क्या थी? नेपोलियन बोनापार्ट ने नए उद्योगों की स्थापना की। क्योंकि क्योंकि वो फ्रांस को क्या बनाना चाहता था? आधुनिक बनाना चाहता था। एक स्टेप। दूसरा, नेपोलियन बोनापार्ट ने सड़कों और नहरों का निर्माण किया। क्यों किया? क्योंकि वो व्यापार बढ़ाना चाहता था। दूसरा, तीसरा पॉइंट, उसने निजी संपत्ति की सुरक्षा के कानून बनाए और दशमलव पद्धति पर आधारित नापतोल की एक समान प्रणाली चलाई गई। चौथा स्टेप अगर हम बात करें तो उसने पड़ोस के जो यूरोपीय देशों की विजय यात्रा भी शुरू की और पुराने राजवंशों को हटाकर नए साम्राज्य बनाए गए। नेक्स्ट, उसने पोप के साथ भी महत्वपूर्ण संबंध स्थापित किए और इसके बाद नेक्स्ट एक नए संविधान का गठन किया, जिसके परिणाम स्वरूप चार विधायिक निकायों तथा तीन कार्यपालिका निकायों की स्थापना भी की। तो ये सभी क्या थी? नेपोलियन बोनापार्ट की उपलब्धियाँ।
नेक्स्ट बेटा एक क्वेश्चन ये भी है कि कन्वेंशन क्या थी, फ्रांस में इसकी भूमिका का वर्णन करें। देखो बेटा, सत्रह सौ इक्यानवे में फ्रांस के लिए एक नए संविधान की रूपरेखा तैयार की गई। उसके बाद सत्रह सौ बानवे में फ्रांस में गठित क्या नव निर्वाचित असेंबली को क्या नाम दिया गया बेटा? कन्वेंशन नाम दिया गया। तो आपसे पूछा जाए कन्वेंशन क्या थी, तो आप बता सकते हैं सत्रह सौ बानवे में फ्रांस में गठित नवनिर्वाचित असेंबली को ही कन्वेंशन का नाम दिया गया। फिर यहाँ पर पूछा गया है फ्रांस में इसकी क्या भूमिका रही, तो बेटा सबसे पहले फर्स्ट स्टेप हम लेते हैं, इसमें राजतंत्र का अंत कर दिया गया, मतलब इस असेंबली के माध्यम से या कन्वेंशन के माध्यम से परिणाम स्वरूप ये देखने को मिला कि भाई राजतंत्र का तो अंत हुआ, फ्रांस को एक गणतंत्र घोषित कर दिया गया, एक नए संविधान की रूपरेखा तैयार की गई। और जो वंशानुगत शासक लुइस सोलवे और उसकी पत्नी को जो है मौत की सज़ा सुना दी गई। रोब्सपियर को नेशनल कन्वेंशन का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। उसने नियंत्रण एवं दंड की सख्त नीति अपनाई। तो ये कन्वेंशन की भूमिका रही। लास्ट क्वेश्चन पर हम जो चर्चा करते हैं बेटा, क्रांति से पहले तथा बाद में फ्रांस की राजनीतिक और आर्थिक और सामाजिक परिस्थितियों में क्या अंतर था, तुलना स्पष्ट करें। तो देखो बेटा, पहले हम जो है बात कर लेते हैं क्रांति से पहले की बातें। सत्रह सौ नवासी की क्रांति से पहले क्या स्थिति देखने को मिलती है, राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक, वो बातें हम बताते हैं। राजनीतिक परिस्थितियाँ बेटा क्या देखने को मिली, सत्रह सौ उनासी की क्रांति से पहले फ्रांस सम्राट लुई सोलहवें के शासन के अधीन था। सभी राजनीतिक शक्तियाँ पहले दो एस्टेटों को प्राप्त थी, उनके हाथ में थी। तो राजनीतिक परिस्थितियाँ तो ये देखने को मिली बेटा। आर्थिक परिस्थितियाँ तीसरे एस्टेट के लोगों द्वारा ही सभी प्रकार के कर दिए जाते थे और प्रथम दो एस्टेट लोगों को जो है कर भरने की छूट होती थी। तो आर्थिक परिस्थितियाँ यह देखने को मिली। जबकि सामाजिक परिस्थितियाँ तीसरे एस्टेट के लोगों के साथ काफ़ी भेदभाव किया जाता था, अत्याचार किया जाता था। तो ये क्या सामाजिक परिस्थितियाँ, तो ये क्या है सत्रह सौ नवासी की क्रांति से पहले राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक परिस्थितियाँ। लेकिन सत्रह सौ नवासी की क्रांति के बाद क्या परिवर्तन देखने को मिला?
राजनीतिक परिवर्तन अगर हम बात करें तो फ्रांस क्या हो गया था, एक गणतंत्र बन गया था और राजनीतिक शक्तियाँ तीसरे स्टेट को दे दी गई। जैसे कि तीसरे स्टेट में कौन? किसान, व्यापारी, शिक्षक, ठीक है, ये सभी उनको दी गई। आर्थिक परिस्थितियाँ क्या देखने को मिली? कर आय संपत्ति के आधार पर लगाए जाते थे। मत देने का अधिकार करों से संबंधित था। और सामाजिक अगर परिस्थिति की बात करें, सभी को समान अधिकार दिए गए। ये क्या सत्रह सौ नवासी की क्रांति के बाद राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन देखने को मिले। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से हमने टेक्स्ट बुक के जो क्वेश्चन थे सभी पर डिस्कशन किया। I hope आपके समझ में आ गए होंगे। सभी टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आपने अपनी फेयर नोटबुक में राइट करना है, लर्न करना है। Okay, nice talking to you बेटा, thank you.